ओम शांति, गुड मॉर्निंग। आज आपका एक सौ अड़सठवें दिन का ईश्वरीय वरदान, और इस वरदान में आगे जाने से पहले हम एक ये वीडियो लिंक को देखते हैं जहाँ पर आप जाकर क्लिक करें और डाइट, योगासन, फ्लेक्सिबिलिटी और सोने की कला क्या है उसको आप पहचान सकते हैं। चलिए आगे बढ़ें। आज के ईश्वरीय वरदान में परमपिता परमात्मा हमारी एक बहुत बड़ी एक गलती है जिसके बारे में हमें याद दिलाते हैं कि हम हमेशा कभी ना कभी हम परमपिता परमात्मा को भूल जाते हैं और मनुष्य आत्माओं की गलतियाँ, कमजोरियों की तरफ हमारा ध्यान बहुत ज़्यादा चला जाता है और उस समय हम खुद भी तंग होते हैं, औरों को भी तंग करते हैं। तो आइए देखें आज बाबा कहते क्या हैं कि इसको हम कैसे हटाएँ और कैसे परमपिता परमात्मा को अपना साथी बना करके आगे बढ़ते चलें। तो आज के वरदान में बाबा कहते हैं, किसी की कमी कमजोरी को ना देख अपने गुण व शक्तियों का सहयोग देने वाले मास्टर दाता भवा। औरों की कमी कमजोरी भी ना देखना और अपने अंदर के जो गुण हैं और जो शक्तियां हैं जो कि आपको मेडिटेशन के द्वारा ही मिल सकती हैं उनको आप यूज करो और औरों को दिशा दिखाओ, गाइड करो, ना कि उनको कहो ये ना करो वैसे ना करो। तो परमात्मा देखें और विस्तार में कहते क्या हैं। बाबा कहते हैं मास्टर दाता वह है। मास्टर दाता, हम सोचते हैं कि धन दान किया या हमने किसी को कुछ दिया, गिफ्ट दिया तो वही दातापन है, लेकिन परमात्मा कहते हैं वो तो कुछ समय के लिए हो गया, अल्पकाल की प्राप्ति दी आपने। लेकिन सबसे बड़ा गिफ्ट, अगर कोई माता पिता हो वो भी सबसे बड़ा गिफ्ट एक संस्कार देके जा सकते हैं, ना कि धन दौलत देके जा सकते हैं। तो संस्कार बांटना, एक अच्छे गुण सिखाना, अच्छी कलाएँ सिखाना, शक्तियां देना, ताकि जो व्यक्ति है या बच्चा है या साथी है या संबंधी है वो आपके जीवन में आगे बढ़ते समय उस परेशानी को कैसे दृढ़ता से, सहन शक्ति से उसको सॉल्व करे। तो परमात्मा कहते हैं वो चीज़ देना सबसे बड़ी कमाई है या सबसे बड़ा दान है। तो मास्टर दाता वह है जो सदा इसी रूहानी मान भावना से, मास्टर दाता वह है जो सदा इसी रूहानी भावना में रहते कि सर्व रूहें, जो सारी आत्माएँ हैं, हमारे समान वर्षे के अधिकारी बन जाएँ। वर्षा मतलब प्रॉपर्टी। तो प्रॉपर्टी कौन सी? यहाँ पे परमपिता परमात्मा तो कोई हमें धन दौलत या घर गाड़ी तो देके नहीं जाते। परमपिता परमात्मा हमें वर्षा देते हैं गुणों का, शक्तियों का। तभी कहते हैं ना, प्रभु आप तो गुणों के भंडार हो, प्रभु आप तो शक्तियों के भंडार हो, आपके अंदर सारी कलाएँ हैं, आप ज्ञान के भंडार हो, शांति सुख के भंडार हो। तो परमात्मा के अंदर वो सारा ज्ञान है जो कि परमात्मा बच्चों को बांटते हैं। और बड़े बच्चे का काम होता है कि वो छोटे बच्चे के साथ भी बांटे या अपने छोटे भाई के साथ भी बांटे। तो परमात्मा कहते हैं कि हमारा भी वही कार्य है कि परमात्मा से प्राप्त हुई शक्तियां और गुण हम औरों को बांटें। फायदा क्या होता है, जब भी आप कोई चीज़ बांटते हो तो सबसे पहले आपके हाथ में आती, फिर आप देते हो, तो आपको भी वो छूती है।
लेकिन धन जो चीज़ अगर आप वो बांटते हो तो थोड़ा आपके पास रहता है, लेकिन ये परमात्मा कहते हैं ये जो बांटना होता है कि जब आप गुण, ज्ञान, शक्तियाँ बांटते हो तो आपके पास में और बढ़ती हैं। ये खजाने उस प्रकार के खजाने हैं जो कि आपके बैंक अकाउंट में घटते नहीं हैं, लेकिन आपकी आत्मा के अकाउंट में बढ़ते हैं। इसका ये फायदा होता है, इसको कहते हैं स्पिरिचुअल ज्ञान धन। तो परमात्मा कहते हैं आगे बढ़े, किसी भी, किसी की भी कमी कमजोरी को ना देख, और हम वही तो करते हैं सबसे बड़ी गलती, हम अपने परिवार में या अपने संबंधियों के साथ में, साथियों के साथ में, जॉब की जगह पर जहाँ पे आप काम करते हैं, बिजनेस में, हम कमी कमजोरी देखते हैं, उसको ऐसे नहीं करना चाहिए था, उसको ऐसे नहीं बोलना चाहिए था, उसको ऐसे करना चाहिए, उसका ये बर्ताव अच्छा नहीं है, उसका ये सोचना अच्छा नहीं है, उसका ये करना अच्छा नहीं है, बस वही करते हैं और वही फैलाते रहते हैं, जिस कारण से हमारे घर में जो वातावरण या परिवार में वातावरण या नौकरी की जगह पे वातावरण या बिजनेस की जगह पे वातावरण या ऑर्गेनाइजेशन का वातावरण खराब हो जाता है। ना देख वे अपने धारण किए हुए गुणों का, अगर किसी के अंदर कोई कला है, गुण है, शक्ति है, तो वो क्या करेगा? अगर किसी को आप मदद भी करना चाहते हैं, किसी को आपने देखा कि किसी को कोई प्रॉब्लम हो रही है, अगर वो आपसे संबंधी, संबंधित नहीं होता तो आप उसको जाकर के हेल्प करते हैं। क्यों? उस समय आपको उसके अवगुण, उसकी कमजोरियां नहीं दिखाई देती हैं, लेकिन उसी व्यक्ति का अगर परिवार का मेंबर होगा वो वहीं खड़ा होगा, लेकिन उसको मदद नहीं कर पाता है वो। क्यों? क्योंकि उसके अंदर कमी, कमजोरियां, उसकी जो कमियां हैं उसको देखते हुए, उसका वर्णन करते हुए वो खुद भी असहाय बन जाता है और दूसरे की सहायता भी नहीं करने लायक बन पाता है। तो जब हम किसी की कमी कमजोरियां देखते हैं या उसका वर्णन करते हैं, चाहे वो परिवार का मेंबर कोई भी हो, हमारी स्वयं की शक्ति घट जाती है कि हम उसको सही दिशा दिखा पाए। लेकिन वहीं पर कोई तीसरा व्यक्ति आ जाता है और वो उसको मदद करता है। क्यों? और वो उसको एक्सेप्ट करता है। क्यों? क्योंकि उसने उसके साथ में इतना समय नहीं बिताया है उसकी कमी कमजोरियों को देखने का, जो कि हमने एक आदत बना दी है। हमने ये संस्कार बना दिए हैं कि हम किसी को देखते हैं तो सबसे पहले कलयुग में हम सबसे पहले सबकी कमी कमजोरियां देखते हैं। क्यों? क्योंकि हम उसमें अपने आप को ऊंचा समझना शुरू करते हैं। जब हम किसी को नीचे देखते हैं गिरते हुए, किसी कमी कमजोरी को देखते हैं, तो हम सोचते हैं कि हम उनसे बेटर हैं। हमारी ego इम्प्रूव हो जाती है, हम थोड़ी देर के लिए खुश हो जाते हैं, देखो मैं होता तो ऐसे करता, ऐसे करती, तो हमें बहुत अच्छा लगता है कुछ समय के लिए। लेकिन वो एक झूठी ego है या झूठा अहंकार परमात्मा हमें सिखाते हैं कि तुम कुछ क्षण के लिए तो खुश हो जाते हो, लेकिन लंबे समय के लिए तुम दुखी हो जाते हो। क्यों? तुम खुद भी अपने मन को अपवित्र बना देते हो किसी की कमी कमजोरी देख करके। थोड़ी देर की खुशी होती है, थोड़ी देर का अहंकार होता है, रावण तुम्हें लगता है कि बड़ा खुश कर रहा है, लेकिन कुछ समय बाद में तुम ड्रेन आउट फील करते हो। वो जो ड्रेन आउट फील करना है वही है रावण का सबसे अच्छा मौका वार करने का। तो परमात्मा कहते हैं रावण को हराना है तो उसको ये जो कमी कमजोरी देखने की आदत आपके अंदर डाली हुई उसने, उसको हटाओ तो रावण हारेगा, शैतान हारेगा, सेटन हारेगा। तो परमात्मा कहते हैं कि यह ऐसा है ही, इस भावना के बजाय मैं इसको भी बाप समान बनाऊँ। ये तो ऐसा ही है, इसकी आदत ही ऐसी है, ये उठता ही नहीं है, ये सोता रहता है, ये काम नहीं करता, कुछ मदद नहीं करता, ये ऐसा ही करता रहता है, इसको यही आदत है, ये लेट आता है। परमात्मा कहते हैं, ये जब हम और फैलाएँगे, जितना हम ये वाइब्रेशंस फैलाएँगे, उतना ही उसकी आदतें जिसके प्रति हम ये कर रहे हैं तो दुआएँ देने की बददुआएँ दे रहे हैं, आप सोचिए जरा। तो जितना ही हम कहते हैं, कंप्लेन करते हैं, उतना हम बददुआ दे रहे हैं। परमात्मा ने कहा है कि आप दुआ देने वाले हो। भगवान के मुख से या भगवान की आत्मा कभी भी किसी के प्रति बददुआ दे नहीं सकती। तो हम उनके बच्चे होने के कारण हम किसी को बददुआ दे ही नहीं सकते, क्योंकि बददुआ लगेगी किसको पहले? खुद को। तो कैसे लगती है जब हम किसी के बारे में बुरा सोचते हैं, बुरा उसके बारे में फैलाते हैं बातें, तो सबसे पहले हमारी प्योरिटी कम कम होती है और प्योरिटी कम होने के कारण मन भटकना शुरू होता है। किसमें भटकता है? आत्मा चाहती है स्थिरता, लेकिन हम किसी की अस्थिरता देखते हैं, किसी के अंदर की कमजोरी देखते हैं, तो हमारे अंदर दो संकल्प आए, एक स्थिरता के संकल्प और एक अस्थिरता के संकल्प। तो जब दो संकल्प होंगे तो आपस में क्या होगा दोनों संकल्प के बीच में? राइट, झगड़ा होगा। वो जो झगड़ा होता है वही झगड़े में आत्मा की ऊर्जा खत्म होती है और आत्मा थकती है। तो परमात्मा चाहते हैं कि हम कमी कमजोरियाँ औरों की ना देखें, केवल एक पवित्र संकल्प रखें ताकि किसी संकल्प के साथ में लड़ाई झगड़ा ना हो और हम थके नहीं। जितना ज़्यादा सोचेंगे उतना थकेंगे, जितना औरों की कमी कमजोरियाँ देखेंगे और हम थकेंगे। तो बद्दुआ क्या हुई? लौट करके आई अपने ऊपर। ये नहीं कि कोई और आकर के आपको बद्दुआ देगा, उससे पहले ही आप खुद ही कमज़ोर हो जाओगे। तो अपने आप को कमज़ोर बनाना कम करो, अपने अंदर बीमारियाँ लाना कम करो, बाबा कहते हैं। फिर बाबा कहते हैं साथ साथ यही श्रेष्ठ कामना हो कि यह सर्व आत्माएँ कंगाल, दुखी, अशांत से सदा शांत। कंगाल किस प्रकार से? धन से नहीं, कंगाल है ज्ञान से कंगाल, सुख शांति से कंगाल। तो दुखी अशांत से सदा शांत, सुख रूप माला माल बन जाएँ। तो परमात्मा कहते हैं कि क्या आप अपने साथी संबंधियों के लिए ऐसा सोच सकते हो जिनके बारे में आप अभी तक कितने सालों तक बुराइयाँ ही देखते आए हो, कंप्लेन ही करते आए हो, औरों के सामने उनकी बेइज्जती करते आए हो, उनको नीचा दिखाते आए हो। परमात्मा कहते हैं क्या आपके अंदर वो शक्ति है कि आप उनके बारे में ऐसे सोचो कि इनके अंदर जीवन में सुख हो, शांति हो, वो भी नम्रता के द्वारा। यानी कि मैं तो बेटर हूँ, ये तो गिरे हुए हैं सबके सब, मैं समझदार हूँ, ये तो बुरे हैं, मेरे अंदर सारी अकल है लेकिन ये बेअकल है। परमात्मा कहते हैं ऐसी आत्मा ना खुद का भला कर सकती है ना किसी और का भला कर पाएगी। तो परमात्मा कहते हैं आप हो किसके बच्चे, पहले ये याद करो, फिर उसके बाद में परमात्मा ने आपको दिया क्या वो याद करो, उसके बाद में मुझे औरों को दुआएँ देनी है ना कि बददुआएं, क्योंकि मेरे ऊपर पहले बददुआ लग जाएगी।
तो कमी कमजोरियाँ देखना खत्म करो, इस आदत को मिटाओ, तब जाकर के मन शांत और तन भी शांत होगा। यहाँ की व्याधियाँ, यहाँ की बीमारियाँ खत्म होंगी मानसिक, तो ऑटोमेटिकली शरीर की मानसिकता में या शरीर की जो बीमारियाँ वो खत्म होनी शुरू होंगी। तो अपने ऊपर ही कृपा करना बहुत ज़रूरी है। तो आज का ये ईश्वरीय वरदान, बाबा कहते हैं तब कहेंगे मास्टर दाता, तब आपको परमात्मा भी कहेंगे, टाइटल देंगे कि आप दाता हो, आप देने वाले हो, ना कि धन बांटने वाले या गिफ्ट देने वाले, सच्चा सच्चा गिफ्ट देने वाले। आज का ये ईश्वरीय वरदान, आप सुखी रहें, स्वस्थ रहें, सोचें और अपने अंदर परिवर्तन लाए। ये मेरी शुभकामना आपके लिए। ओम शांति।